नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो SSC MTS के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। आप सभी को पता है कि SSC MTS का जो है आंसर की आ चुकी है, अब आपको रिजल्ट का वेट है। तो रिजल्ट कब तक आ सकता है उसी के ऊपर चर्चा करेंगे और साथ ही साथ कट ऑफ के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए जिससे कि हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए बात करते हैं SSC MTS के बारे में। देखिए, आप सभी को पता है कि अभी डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होने वाला है SSC MTS का, जो कि 6 नवंबर को होगा। 6 नवंबर को इसको डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है, यानी कि 6 नवंबर का अभी करीबन करीबन एक महीना है, ठीक है, ज़्यादा दिन नहीं है आपके पास, एक महीना दस दिन का टाइम आपके पास है 6 नवंबर तक का। तो एक महीना दस दिन आपको डिस्क्रिप्टिव की तैयारी के लिए मिलना चाहिए था, लेकिन फिर भी जो है अभी तक रिजल्ट नहीं आया। सभी लोग रिजल्ट का वेट कर रहे हैं लगातार, तो आपका रिजल्ट जो है वो आने वाला है। एक अक्टूबर तक आपका, एक अक्टूबर तक आपका रिजल्ट पूरे पूरे चांसेस हैं आ जाएगा, ठीक है। एक अक्टूबर तक आपका रिजल्ट कभी भी आपको देखने को मिल सकता है, कल परसों एक अक्टूबर मैक्सिमम होगा, जो कि आपका SSC MTS का रिजल्ट आ जाएगा। तो इसमें जो है देखिए बात करेंगे, अब की बार हो सकता है इसके अंदर दो तरीके से आपका इसमें कट ऑफ आएगी, एक SSC MTS की, जो कि आपका SSC MTS है ही, और साथ ही साथ इसमें हवलदार की पोस्ट भी आई हुई है। तो हवलदार की पोस्ट भी की कट ऑफ थोड़ी कम रहेगी, क्योंकि उसका कारण क्या है कि उसमें बच्चे ज़्यादा पास होंगे, उसमें डिस्क्रिप्टिव भी होगा आपका हवलदार के अंदर, एक तो डिस्क्रिप्टिव होगा आपका, और डिस्क्रिप्टिव के अलावा इसमें आपका फिजिकल भी होगा, ठीक है। हवलदार की पोस्ट पर फिजिकल भी होगा, जो कि हैंडीकैप लोगों का तो एग्जाम्प्ट है, उनको तो नहीं देना, लेकिन फिर भी उसके हिसाब से जो जनरल हैं उनके हिसाब से ये, ये लगभग पहले दस गुना बुलाते थे, तो शायद अब ज़्यादा बुला सकते हैं हवलदार की पोस्ट पर, SSC MTS की पोस्ट पर उतने ही बुला सकते हैं। तो लगभग जितनी वैकेंसीज पिछले साल थी 2021 में जितनी वैकेंसीज थी, आपकी 2020 आया था उसमें लगभग साढ़े तीन हज़ार वैकेंसीज थी, लेकिन अब की बार जो आपने अभी एग्जाम दिया है उसमें सात हज़ार वैकेंसीज है, यानी कि डबल वैकेंसीज हैं, और इसमें हवलदार की वैकेंसी है, जिसमें कि अब की बार और भी कहीं ना कहीं अगर एक स्टेप आप बढ़ा दीजिएगा, मान लीजिए आपने फिजिकल रिक्वायरमेंट भी कर दी तो बच्चे वहाँ से जरूर निकलेंगे और उनको फिर एक्स्ट्रा बुलाने पड़ेंगे। तो इस तरीके से अब की बार कट ऑफ थोड़ा सा डिक्रीज जा सकती है हवलदार पोस्ट पर, SSC MTS पर पोस्ट पर उतनी ही रह सकती है जितनी पिछली बार थी लास्ट टाइम। तो देखिए लास्ट टाइम की अगर हम बात करें तो पीडब्ल्यूडी की कट ऑफ आप देख सकते हैं, तो लगभग पचपन नंबर पर कर्नाटक की रही थी, यानी कि सबसे लोएस्ट रही थी, और मैक्सिमम सत्तर तक ये आपकी लगभग सत्तर तक ये रही थी। जैसे यूपी की है, इसकी जो टायर वन की कट ऑफ होती है वो इतनी होती है। तो लगभग आपके अगर पचास पचपन नंबर बन रहे हैं, पचास नंबर भी बन रहे हैं, तो फिर आपको नॉर्मलाइजेशन मिल जाएगा थोड़ा बहुत, तो उसमें आपका टायर वन क्लियर हो जाएगा। लेकिन फाइनल मेरिट के लिए करीबन करीबन आपको जो है पैंसठ से सत्तर के बीच मार्क्स चाहिएंगे चाहिएंगे। पैंसठ से अब की बार हवलदार पोस्ट पर हो सकता है पैंसठ पर भी हो जाए, और मैक्सिमम एमटीएस की पोस्ट पर आपका बहत्तर नंबर पर, सत्तर नंबर पर भी लास्ट टाइम हो रहा था। इतने नंबर आपके थे। एक जो आपका 2019 के आसपास हुआ था उसमें सबसे जो लोएस्ट कट ऑफ गई थी वो मुंबई की गई थी, जो कि बहत्तर के आसपास थी। और अब की बार जो कट ऑफ गई है अभी कर्नाटक की कट ऑफ सिक्सटी एट पर गई है, एक दो नंबर और बढ़ जाएगी आपकी करीबन करीबन सत्तर नंबर पर आपकी जो है कट ऑफ लग जाएगी, यानी कि सत्तर नंबर जो है जो पिछले साल थी अब की बार भी इतना ही करीबन मान के चलिएगा आप सत्तर के आसपास, और हवलदार में हो सकता है पैंसठ नंबर पर आपका हो जाए। तो और कहीं कहीं वो आपका डिपेंड करेगा। ये देखिए आपको इस तरीके से ये दिल्ली जोन नहीं मिलने वाला, सिर्फ दिल्ली एरिया नहीं मिलने वाला आपको, दिल्ली का स्टेट नहीं मिलेगा आपको। इसमें आपका कहीं जैसे कर्नाटक है, असम है, इस तरीके के स्टेट मिलेंगे। अगर आपके 80 प्लस नंबर हैं, 85 नंबर हैं, 80 नंबर हैं, तब जा कर के आपको दिल्ली, यूपी, हरियाणा ऐसी जो स्टेट हैं वो मिल जाएंगे। तो लगभग आपका सत्तर अगर आपके बन रहे हैं, पैंसठ भी अगर आपके बन रहे हैं, ठीक है, तो फिर भी आपका फाइनल होने का चांसेस है एलडी कैटेगरी के अंदर। वीआई कैटेगरी के अंदर अगर आप, आपके साठ नंबर हैं, ये पचपन से साठ नंबर भी हैं, तो भी वीआई कैटेगरी के आपके चांसेस रहेंगे। और पचास से लगभग पैंतालीस पचास नंबर, पचास नंबर पचपन नंबर अगर आपके एचआई कैटेगरी में हैं तो आपके चांसेस रहेंगे फाइनल तक जाने के। और रिजल्ट आपका जल्दी आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आप बताइएगा जैसे ही रिजल्ट आएगा तो आपके जो है उसके बाद स्कोर कार्ड आएगा, उसमें जा कर के आपको पता चल पाएगा कि स्कोर कार्ड जब आता है उसमें आपको दिखेगा कि आपके कितने जो हैं मार्क्स बने हैं, यानी कि नॉर्मलाइजेशन कितने का मिला है। तो नॉर्मलाइजेशन के ऊपर भी डिपेंड करता है आपका। अब मान लीजिए आपके पैंसठ नंबर हैं और अभी फ़िलहाल आपको डर लग रहा है, लेकिन अगर दस नंबर तक का आपको नॉर्मलाइजेशन मिल मिल गया तो आपके करीबन करीबन पिछहत्तर नंबर बैठ जाएंगे। और इसी तरीके से हो सकता है आपको नॉर्मलाइजेशन एक नंबर का मिल सकता है, आपके सत्तर नंबर हैं या आपके पैंसठ नंबर हैं, एक ही नंबर का नॉर्मलाइजेशन मिला तो आपको जो है फाइनल में दिक्कत हो सकती है। तो वो भी चीज़ आपकी डिपेंड करेगी नॉर्मलाइजेशन के ऊपर भी कि आपको नॉर्मलाइजेशन कितने मार्क्स का मिला है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से अगर आपके लगभग पैंसठ नंबर हैं अभी फ़िलहाल और सत्तर नंबर हैं तो आप बिल्कुल अपना, आपको उम्मीद रहेगी पूरी पूरी कि आपका चांसेस बन जाएगा। उसके बाद नॉर्मलाइजेशन में भी आपके बढ़ेंगे तो इतने नंबर तक आपके पूरे पूरे चांसेस हो सकते हैं फाइनल तक जाने के। लेकिन वो आपको अपने स्टेट नहीं कह रहा हूँ मैं, किसी न किसी स्टेट में आपके ज़रूर आपको पोस्ट मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।